हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 29 फरवरी को विज्ञान का पेपर है, जिसमें आप सभी को विज्ञान के जितने भी आपको पेपर कराएंगे उन सभी पेपरों का संपूर्ण हल आप लोग जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, 2024 के लिए विज्ञान का जो पेपर है एक प्रकार का वायरल पेपर है। ये जो पेपर का सेट है ई जे है, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका जो पूर्णांक रहेगा टोटल 70 नंबर का रहता है और जो समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलता है, ठीक है। तो इस प्रश्न पत्र को हल करने के लिए आपको पास जो समय रहेगा 3 घंटा 15 मिनट का समय रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसके कुछ नोट दिए रहते हैं, आपको नोट जो इम्पोर्टेंट बता देते हैं कि 15 मिनट जो रहता है इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलेगा। यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए रहते हैं। इस निर्देश में क्या होता है कि विज्ञान के जो निर्देश होते हैं उसको आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या है कि दो खंड होंगे, खंड अ और खंड ब होगा। खंड अ और खंड ब में तीन उपभाग होते हैं, उपभाग 1 2 3 इस प्रकार से विभाजित रहता है। खंड अ जो होता है, खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न होंगे जिसे का आंसर ओ एम आर सीट पर देना होता है, ठीक है। ओ एम आर सीट एक बार भर देंगे तो उसे आपको नहीं काटना है, नहीं इरेजर, ना वाइट है, इन सब का प्रयोग आपको उस पर नहीं करना रहता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे फिर है कि खंड अ में जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न एक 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 नंबर का रहता है। फिर इसके बाद आपका जो खंड ब रहेगा वर्णात्मक प्रश्न रहेगा, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके अंक निर्धारित किए जाते हैं। खंड ब के प्रत्येक उपभाग के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक उपभाग नए पृष्ठ से प्रारंभ कीजिएगा। इस पॉइंट को एकदम ध्यान दीजिएगा। जैसे ही आप उपभाग जो सेकेंड या फर्स्ट इस तरह स्टार्ट करेंगे तो उसको अगले पेज पे स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। सभी प्रश्न करना आपके अनिवार्य है। तो जितने भी निर्देश रहते हैं निर्देश को एक बार ध्यान से आपको पढ़ना जरूरी होता है, ठीक है। चलिए प्रश्नों को देखते हैं। देखिए खंड अ है, खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न है, जहाँ से पहला भाग उपभाग फर्स्ट स्टार्ट होता है आपका। तो चलिए आप सभी को प्रश्न बताते हैं, प्रश्न को ध्यान दे के इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि किसी वस्तु का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। देखिए आपको पहले प्रतिबिंब कैसा बना, आभासी, सीधा और वस्तु से बड़ा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये वस्तु से बड़ा पाया जाता है तो वस्तु की स्थिति कहाँ होगी, यानी वस्तु को कहाँ पे रखा जाएगा कि वस्तु के प्रतिबिंब आभासी बने, सीधा बने और वस्तु से बड़ा बने। और दर्पण ध्यान दीजिएगा कि आपका अवतल दर्पण है, ठीक है। मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, तो यहाँ पे तो वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। वक्रता केंद्र पर रखेंगे तो वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक बनता है, तो ये भी आपका ऑप्शन सही नहीं होगा।
वक्रता केंद्र से परे भी रखेंगे तब भी आपका प्रतिबिंब वास्तविक ही बनता है अवतल दर्पण में। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन देखिए, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच में रखते हैं तो आपका वस्तु का प्रतिबिंब आभासी बनता है, सीधा बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है। तो इसका प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का जो प्रश्न है कि किसी शब्दकोश में पाए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? ठीक है, तो छोटे अक्षरों को पढ़ना है तो पढ़ते समय कौन सा लेंस पसंद करेंगे? तो ऑप्शन दिया 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस होना चाहिए, ठीक है, या 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस, या 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस, या 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस। ठीक है, तो यहाँ पे छोटे अक्षरों को पढ़ना है, देखिए छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस आप प्रयोग करेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही होगा। प्रश्न के अनुसार इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है, तीसरा नंबर का क्या है कि किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरियां प्रत्येक में माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है, दर्पण और लेंस क्या होगा? यहाँ पे देखिए क्या है आपका गोलीय दर्पण है और यहाँ पे क्या है आपका गोलीय लेंस है, और प्रत्येक इसने फोकस दूरी माइनस में दिया है। तो जब ये माइनस में रहता है, जैसे गोलीय दर्पण में यदि माइनस फोकस दूरी है और गोलीय लेंस में भी माइनस फोकस दूरी है, ये दोनों किस कंडीशन में होता है? तो ये होता है अवतल की स्थिति में। किस किस स्थिति में माइनस होता है? तो अवतल की स्थिति में। तो देखिए यहाँ पे दोनों क्या होना चाहिए, आपका गोलीय दर्पण भी अवतल दर्पण होना चाहिए, लेंस और अवतल लेंस ही होना चाहिए, इसलिए कि इसकी फोकस दूरी है दोनों को माइनस कब आता है तो दोनों अवतल अवतल के कंडीशन में आता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए चौथा नंबर का सवाल क्या है आपका कि मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह होता है। तो मानव नेत्र के किस भाग पर आपका प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना या दृष्टिपटल। तो रेटिना तो ऑप्शन में है नहीं, तो दृष्टिपटल देखिए दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि दो चालक तार जिनके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी में और फिर पार्श्व क्रम में संयोजित किए जाते हैं। श्रेणी और पार्श्व संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात पूछ रहा है, तो ऊष्माओं का अनुपात कितना होगा? ये सवाल अभी सुबह वाले पेपर में, मॉडल पेपर जो था उसमें ये सवाल दिया था, तो इस सवाल को आपको बहुत डिटेल में बताया, वहाँ से जाके देख सकते हैं। यहाँ पे इसका आंसर बता देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक अनुपात चार होगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। और यदि अभी तक मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो पहले जाके आप मॉडल पेपर जो है यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 का जो पेपर वायरल किया गया है उस पेपर को आप जाकर जरूर देख लीजिए। ठीक है, और उसमें ये सवाल आपको मिल जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न देखिए आपका क्या है, छठा नंबर का, छठवां नंबर का सवाल कि लघु परिपथ के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है। देखिए लघु पथन, तो लघु पथन मतलब होता है शॉर्ट सर्किट, और जब शॉर्ट सर्किट होता है तो उसमें विद्युत धारा का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। क्या होता है, अधिकतम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अधिकतम कहाँ पे देखिए बहुत कम हो जाता है धारा, ये गलत कथन, परिवर्तित नहीं होता ये तो और गलत हो जाएगा। निरंतर परिवर्तित होता है ये भी कथन गलत होगा, बहुत अधिक बढ़ जाता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लघु परिपथ के समय परिपथ में जो विद्युत धारा का मान होता है अधिकतम हो जाता है, यानी बहुत अधिक हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए आपका, अगला प्रश्न क्या है, सातवां नंबर, कि विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं जिससे विद्युत धारा उत्पन्न होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, जनित्र कहते हैं, गैल्वेनोमीटर, एमीटर या मोटर, ठीक है। तो इसका सही जवाब देखिए क्या हो जाएगा, ए वाला। तो जनित्र जो होता है विद्युत धारा को उत्पन्न करता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए उपखंड उपभाग जो है दो है, इसमें देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है कि एंटीमनी है, तो आपको एंटीमनी के बारे में बताना है कि एंटीमनी क्या है, धातु है, अधातु है, उपधातु है या मिश्र धातु है, ठीक है। तो एंटीमनी जो होता है एक उपधातु के अंतर्गत आता है, इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रश्न को ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न नौ नंबर का देखिए कि लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो लेड नाइट्रेट का जो रासायनिक सूत्र होता है, ऑप्शन देखिए P B N O three, P B N O three होता है, P B N O three twice होता है, P B N O two twice या पी बी ओ होता है, ठीक है। तो देखिए लेड नाइट्रेट का जो सही सूत्र होता है P B N O three twice होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दसवां नंबर का, निम्नलिखित में से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन इसमें से बताना है। देखिए असंतृप्त हाइड्रोकार्बन वे कार्बन होते हैं जिसके अंतर्गत डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड बनते हैं, तो उसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो देखिए इसके अंतर्गत एल्केन मतलब एल्कीन आता है, एल्कीन, और ये क्या होता है, एल्काइन होता है, एल्काइन, ठीक है। तो एल्कीन और एल, एल्काइन जो होता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। तो यहाँ पे देखिए जो पूछा है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, तो यहाँ पे देखिए बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, सी टू एच फोर। आप क्या कीजिएगा, इस फार्मूला पे रख के देखिएगा, C two H two N रख के देखिएगा। इसके अलावा एल्काइन मिल जाए आपको C two H two N minus two. तो देखिए यहाँ पे आप इस पे रखेंगे तो देखिए दो है, कार्बन की संख्या दो है, तो दो गुना इसका क्या होगा, तो दो गुना के चार हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस फार-, फार्मूला पे रख के दोनों पे देख सकते हैं, तो जिस पे ये फार्मूला पे आएगा वही असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आप ग्यारह नंबर का क्या है कि प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह आपको बताना है कि प्रोपेनल जो होता है उसमें क्रियात्मक समूह क्या होगा आपका, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रोपेनल अल जुड़ रहा है, तो अल किसमें जुड़ता है, तो एल्कोहल में जुड़ता है। किसमें? अल जो होता है एल्कोहल में जुड़ता है, एल्कोहल। तो देखिए एल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है, तो OH होता है। तो चलिए ऑप्शन में देखिए OH कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए बारह नंबर का प्रश्न ध्यान दीजिए कि एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या होता है। तो ये प्रश्न तो कई बार आप सभी को करा चुके हैं कि एसिटिक अम्ल जो होता है इसका आईयूपीएसी नाम आप याद रखिएगा, इसका होता है एथेनोइक अम्ल होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम एथेनोइक अम्ल होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए तेरह नंबर का कि एक तत्व के क्लोराइड का सूत्र एम सी एल टू है, उसके ऑक्साइड का सूत्र क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑक्साइड का सूत्र बताना है कि ऑक्साइड का सूत्र क्या होगा, ठीक है। तो देखिए एम सी एल टू है, तो यहाँ पे आपको जब इस प्रकार से मिलेगा तो देखिए आपको इसमें से बताना है, तो यहाँ पे दो इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा यम, ठीक। और ऑक्साइड का ओ का संयोजकता कितना होता है, दो होता है इसके पास, और इसके पास संयोजकता कितना एक है, तो क्रिया गुणा कर लीजिए इसका इधर इसकी इधर, तो यम का दो में करेंगे तो एम टू हो जाएगा, एक का ओ में करेंगे तो एम टू ओ हो जाएगा। तो चलिए एम टू ओ देखिए कहाँ पे ऑप्शन है, तो डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही। तो एक तत्व के क्लोराइड का सूत्र एम सी एल टू है, तो उसके ऑक्साइड का सूत्र जो होगा एम टू ओ हो जाएगा, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अब यहाँ पे आपका प्रारंभ होता है उपभाग तीन, ठीक है। चौदह नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा कि वृक्कों का कार्य क्या होता है, तो वृक्क का आपको कार्य बताना है। तो ऑप्शन दिया है श्वसन होगा, प्रजनन होगा, उत्सर्जन होगा या पाचन होगा। तो वृक्क का जो कार्य क्या होता है, उत्सर्जन का काम होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा कि वृक्कों का जो कार्य है उत्सर्जन का काम होता है। अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर का कि पत्तियों पर कलियां विकसित होती है, ठीक है। तो कहाँ पे होती है, पुदीना में होता है ऐसा, आलू में होता है, ब्रायोफिलम में होता है या इन सभी में होता है, ठीक है। तो पत्तियों पर जो कलियों कलियां जो विकसित होती है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, पत्तियों पर कलियां जो विकसित होती है ये, ये जो होता है आपका ब्रायोफिलम में होता है। किसमें होता है, तो ब्रायोफिलम में होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आनुवंशिकता के जनक किसे माना जाता है, ठीक है। आपको आनुवंशिकता के जनक बताना है। ऑप्शन को ध्यान दीजिए कि एच जे मूलर साहब हैं, चार्ल्स डार्विन है, ग्रेगर जार मेंडल है या जे डी वाटसन है। तो अनुवांशिकता के जो जनक माने जाते हैं कौन माने जाते हैं, तो ग्रेगर जार मेंडल माने जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी हो जाएगा। आप सभी को पता है कि मटर के पौधे पर ग्रेगर जार मेंडल ने अनुवांशिकता का परीक्षण किया था, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का क्वेश्चन जो है, ठीक है, कि दो डीएनए तंतु आपस में जुड़े होते हैं। तो दो जो डीएनए होते हैं आपस में जुड़े होते हैं, तो कैसे जुड़े होते हैं ये, तो देखिए ये होता है पेप्टाइड बंध द्वारा या सहसंयोजी बंध द्वारा, ग्लाइकोसिडिक बंध द्वारा या हाइड्रोजन बंध द्वारा। तो दो डीएनए तंतु आपस में जो जुड़े होते हैं हाइड्रोजन बंध के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आठवां नंबर का कि मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है। आपको बताना है कि मुकुलन द्वारा प्रजनन कहाँ पे होता है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन हाइड्रा में, केचुआ में, तिलचट्टा में या कबूतर में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मुकुलन द्वारा जो प्रजनन होता है वह हाइड्रा में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए कि मेंडल का प्रायोगिक पौधा है। तो अभी आपको पता है, तो पहले नंबर तो ये पता होना चाहिए कि मेंडल ने मटर पे किया था। किस पे? मटर पे अपना प्रयोग किया था। लेकिन ये पूछ रहा कि मीठा मटर था या उद्यान मटर था। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उद्यान मटर था, ठीक है। तो मेंडल का जो प्रायोगिक पौधा माना जाता है वो कौन माना जाता है? तो उद्यान का मटर माना जाता है। तो इसको सही याद रखिएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मीठा मटर मत लगाइएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए बीस नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो मादा जनन तंत्र का भाग कौन सा नहीं है पूछा है। तो अंडाशय हुआ, गर्भाशय हुआ और डिंबा वाहिनियाँ जो होता है ये मादा जनन तंत्र का भाग होता है। जबकि यहाँ पे नहीं पूछा है तो मादा जनन तंत्र का भाग जो होता है शुक्रवाहिका नहीं होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो होता है नर जनन तंत्र का भाग होता है, शुक्रवाहिका जो होता है नर जनन तंत्र का भाग होता है, जबकि मादा जनन तंत्र का भाग अंडाशय, गर्भाशय और डिंबवाहिनियाँ। इन प्रश्नों को जरूर आप याद रखिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं आप सभी को। देखिए यहाँ से आपका प्रारंभ है खंड ब, जिसमें वर्णात्मक सभी प्रश्न हैं। इन सभी को बता देते हैं प्रश्नों को, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न इसमें है, किरण आरेख का उपयोग करके अवतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं प्रकृति आपको बनाना है। पहला प्रश्न है कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में वस्तु को रखा जाए तो उस समय की आपकी प्रतिबिंब बनाना है, ठीक है। अगला है कि ध्रुव और फोकस के बीच में वस्तु को रखा जाए तो उस समय के प्रतिबिंब को बनाना है। यह टोटल आपके दो दो नंबर का, अर्थात ये टोटल कितने नंबर का प्रश्न है, चार नंबर का। तो इन सवालों को आप जरूर बना लीजिएगा, ठीक है। जितने भी प्रश्न आप बताने वाले हैं उन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न है कि पाँच सेंटीमीटर लंबाई की कोई वस्तु तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी दर्पण के सामने बीस सेंटीमीटर दूरी पर रखी गई है। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा आकार ज्ञात कीजिए। टोटल कितने नंबर का प्रश्न है, चार नंबर का। यह भी आप प्रश्न को जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी एकदम इंपॉर्टेंट सवाल हैं, इन सवालों को जरूर आप सवाल को प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न है कि किसी चार ओम प्रतिरोधों में प्रति सेकंड सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधों के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। टोटल चार नंबर का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट हंड्रेड परसेंट एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को बता रहे हैं। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा।
अगला देखिए, नामांकित आरेख खींचकर किसी विद्युत जनित्र का मूल सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, इसमें ब्रशों का भी प्रयोग कीजिए। अथवा देखिए ये प्रश्न है, इन देखिए विद्युत मोटर का नामांकित आरेख खींचिए, इसका सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, विद्युत मोटरों में विभक्त वलयों का महत्व बताइए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने उपभाग टू है, ठीक है। उपभाग टू में जितने भी प्रश्न आपको बताने वाले हैं, इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। देखिए पांचवा नंबर का प्रश्न क्या है, निम्नलिखित यौगिकों की संरचनात्मक सूत्र आपको बनाना है। जैसे मेथेनल का संरचनात्मक सूत्र आपको बनाना है, इसको तैयार कीजिए प्रश्न को। अगला है प्रोपाइन का, पेंटोनोन थ्री और ब्यूटेनोन टू वन, इन सभी का जो संरचनात्मक सूत्र होता है, इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। ये प्रश्न आपका टोटल चार नंबर का है, मतलब एक एक नंबर का सभी प्रश्न आपका है। तो जितने भी प्रश्न बताएं इनका संरचनात्मक सूत्र आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित अभिक्रियाओं में प्रत्येक के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण आपको लिखना है। यहाँ पे छः प्रश्न है, ये टोटल छः नंबर का है। जिसे सोडियम सल्फेट बेरियम क्लोराइड के साथ क्रिया करता है तो बेरियम सल्फेट बनता है। तो यहाँ पे और क्या बनेगा, तो देखिए सोडियम सल्फेट जो होता है बेरियम क्लोराइड के साथ क्रिया करता है तो बेरियम सल्फेट बनता है और साथ में सोडियम क्लोराइड भी बनता है, तो सोडियम क्लोराइड एन ए सी एल बन जाता है, ठीक है। तो हिंदी में लिख दीजिएगा सोडियम क्लोराइड, क्या लिखेंगे, सोडियम क्लोराइड, यानी ये बनता है क्लोराइड। चलिए बता देते हैं आपको, मरकरी ऑक्साइड जो होता है उष्मा की उपस्थिति में क्रिया करता है तो मरकरी अलग हो जाता है और ऑक्सीजन क्या होता है आपका अलग हो जाता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ भर लेंगे, ये सब आपको भरने वाला प्रश्न है, एक एक नंबर का सभी प्रश्न है, ठीक है। अगला है कि जिंक जो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ क्रिया कर रहा है तो जिंक सल्फेट बन रहा है और इसके साथ में आपका क्या होता है हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाता है, ठीक है। यहाँ आप लिखना चाहे तो इस तरह हाइड्रोजन लिख सकते हैं, ये इसका सिंबल है, हाइड्रोजन गैस बाहर निकलता है, या इस तरह हाइड्रोजन हिंदी में लिख सकते हैं। अगला है कि आयरन प्लस कॉपर सल्फेट आपस में क्रिया कर रहा है तो कॉपर अलग हो जा रहा है, तो आपका यहाँ पे क्या बनेगा, फेरस सल्फेट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, फेरस सल्फेट बन जाएगा। सल्फेट लिखिएगा या आयरन सल्फेट लिख दीजिएगा ना, फेरस के जगह पर आप लिख दीजिएगा आयरन, ठीक है। यहाँ पे आयरन लिखा है तो आयरन सल्फेट लिखिए, आयरन सल्फेट बन जाता है और कॉपर बाहर निकल जाता है। अगला देखिए कि कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है उष्मा की उपस्थिति में इसका अपघटन होता है तो कैल्शियम ऑक्साइड बनता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है। क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्साइड, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड मतलब सी ओ टू बन जाता है। जिंक जो होता है सिल्वर नाइट्रेट के साथ क्रिया कर रहा है तो जिंक नाइट्रेट बनता है और साथ में क्या होता है सिल्वर आपका क्या होता है बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से समीकरण दे के आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछता जाता है।
अगला देखिए अथवा में दिया है, यहाँ पर टिप्पणी लिखना है, तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर देख लीजिएगा। हाइड्रोकार्बन जो होता है उसकी दहन अभिक्रिया क्या होता है, इस पर टिप्पणी लिखने के लिए आएगा। कार्बनिक यौगिक में प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होता है, इस प्रश्न को भी तैयार कर लीजिए आप। अगला है कि हाइड्रोजनीकरण क्या होता है, इस प्रश्न को भी साथ में आप प्रश्न को जरूर एक बार देख लीजिए, ठीक है। जितने भी प्रश्न बताए इन सभी प्रश्नों को आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए उपभाग तीन है, इसमें भी जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप तुरंत देख लीजिए आप। देखिए आठवां नंबर का है पहला कि ऑक्सी तथा अनाक्सी शोषण के दो अंतर आपको लिखना है, इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए साथ में। लसिका तथा रुधिर में कोई दो अंतर आपको देना है। अगला प्रश्न है कि कायिक जनन किसे कहते हैं। अगला प्रश्न हृदय का कार्य क्या है, तो हृदय का कार्य, कायिक जनन क्या होता है, लसिका तथा रुधिर में दो अंतर, ऑक्सी तथा अनाक्सी शोषण। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न ही है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए आपके सामने अगला जो प्रश्न है आपका, रसायन संश्लेषण क्या होता है, इसमें भाग लेने वाले कोई तीन जीवाणुओं के नाम तथा कार्य लिखना है आपको, ठीक है। तो इस प्रश्न को साथ में तैयार कीजिए। सथमा साथ में और क्या तैयार करना है आपको कि पाचक एंजाइम के कार्य क्या होते हैं, इस प्रश्न को साथ में याद रखना है कि पाचक एंजाइम का क्या मतलब होता है, क्या तात्पर्य है। टोटल ये चार नंबर का प्रश्न है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का जो प्रश्न है, निम्नलिखित को संक्षेप में समझाना है आपको है कि डार्विनवाद के बारे में और लैमार्कवाद के बारे में। इन सभी प्रश्नों को जरूर आप पढ़ लीजिएगा, डार्विनवाद और लैमार्कवाद के बारे में। अगला है कि पुष्प में निषेचनात्मक होने वाले परिवर्तनों का वर्णन कीजिए। यह भी प्रश्न छह नंबर, तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जितने भी प्रश्न आप सभी को बताएं, जितने भी प्रश्न बताएं इन सभी प्रश्नों को एक बार देख लीजिएगा। यदि आपके पेपर में ये सवाल आने के हंड्रेड परसेंटेज चांस है तो सभी सवालों के एक बार देखे रहेंगे तो आपके सामने यदि प्रश्न आता है तो उनका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।